Hi everyone, so, आज हम सीखेंगे कि हम में हमारे document में blank page कैसे insert करते हैं Blank page माने एक नया page, एक साधा page So, चलो अब देखते हैं कि हम हमारे document में blank page कैसे insert करते हैं For example, समझें कि यहाँ पर paste two में हमें कुछ text enter करना है पर आप देखें यहाँ पर हमारा text enter करने के लिए कोई space नहीं बची है तो जब हम क्या करेंगे हम यहाँ पर blank page insert करेंगे तो blank page insert करने के लिए हमें हमारा cursor text के end में रखना है क्योंकि हमें हमारा blank page इस page के बाद चाहिए न तो हमें हमारा cursor यहाँ पर इस text के end में रखना है तो अब हम हमारा cursor यहाँ text के end में रखेंगे और अब हम यहाँ पर insert tab में आएंगे और insert tab में आने के बाद हम यहाँ pages group में हम click करेंगी blank page पर तो अब हम यहाँ पर देख सकते हैं हमारे document में blank page add हो चुकी है हम ठुड़ाई से zoom out करेंगे ता कि आप देख सके के यहां पर blank page है सो यहां पर देखे हमारे document के pages के बीच एक blank page है तो इस तरह से हम हमारे document में blank page insert करते हो for example यहां पर हमें हमारे document की पहली page blank चाहिए आप यहाँ पर देख सकते हो इस document की पहली page में text enter की हुई है पर हमें यहाँ इस page के पहले एक page चाहिए जो blank हो सो जब हम क्या करेंगे सो जब हम हमारा insertion point यहाँ पहली वाली line के starting में रखेंगे हमारा insertion point यहाँ इस पहली वाली line के starting में रखेंगे और दिन हम click करेंगे blank page पर So अभी आप देख सकते हो कि हमारे document में blank page add हो चुकी है अब हम यह भी देख सकते हैं कि हमारे document की पहली page blank है So इस तरह से हम हमारे document में blank page insert करते हैं Okay So अभी यहाँ पर next है page break Insert tab में pages group का एक और command है वो है page break आप एक बार यहाँ पर देखें अपना mouse pointer page break पर over कीजे और यहाँ पर read कीजे End the current page here and move to the next page So यह page break word application में एक ऐसा feature है जिसे use करके हम हमारे current page को जहाँ पर end करना है वहाँ पर end करके direct से हम एक नए page में जा सकते हैं अभी आप confused होड़े होगे कि अगर हमें नया page चाहिए तब हम blank page insert करते हैं पर यहाँ page break क्या है तो अभी blank page और page break में क्या difference है यह last में देखेंगे पहले हम यहाँ पर यह समझने की कोशिश करते हैं कि हम page break को कैसे insert करते हैं और उसे हम किस तरह से use करते हैं इसका मतलब है कि यहाँ जो page है इस page में हम चाहते हैं कि यहाँ सिर्फ दो पारग्राफ नज़र आए जैते कि हमने यहाँ पड़े हैं end the current page here and move to the next page सो हमें यहाँ पर हमारी page को end करना है और हमें next page में जाना है जहां पर भी आपको पेजब्रेक इंसर्ट करना है उस text के end में आप अपना cursor place कीजे उसे वहाँ प्लेस करने के बाद आप insert tab में आकर Hasta Once जा कर पेजब्रेक पर क्लिक कीजे तो हमें यहां second paragraph के पास हमारी page end करना है तो हम हमारा cursor इस text के end में रखेंगे इसे यहां रखने के बाद हम insert tab में आएंगे और देन हम click करेंगे page break पर तो अब आप देख सकते हों कि हमारी page यहां पर end हो चुकी है और जो भी text हमारे first page में था वो automatic से एक नए page में shift हो चुका है तो अभी तो आपने notice कर लिया होगे कि blank page और page break में क्या reference है लेट सी आप यहां पर देखिए जब हम यहां पर page break insert करते है तब जो भी text हमारी first page में था वो automatic से एक नए page में shift हो चुका है यह page break और जब हम blank page insert करते है तब हमारे document में एक पूरी की पूरी blank page add होती है लेट सी हमारा cursor हम यहां इस second paragraph के end में place करेंगे और हम insert tab में आएंगी और देन हम click करेंगे blank page पर आप देखे यहां पर blank page insert होई है पर जो भी यहां पर text था second page में वो एक नए page में आ चुका है पर इन दोनों के बीच एक blank page add होई है यह है इन दोनों के बीच का difference blank page जो हमारे document में पूरी का पूरा एक नया page insert करता है और वही page break जिस page में हम work कर रहे है उस page को वहां पर end करके एक दूसरे page में जाने का चांसा में देता है तो इस तरह से हम इन दो comments को use करते है पर यहाँ page break का एक और important usage है वो अभी हम देखेंगे आप यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो यह heading है how to use page break in word यह जो heading है वो हमें एक नए page में चाहिए तो हम क्या करते हैं जब हम जब use करते हैं enter की इससे enter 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 इस तरह से enter प्रस करते हैं हम उसे एक नए page में shift कर देते हैं अज़े beginner हमें नहीं पता है ना कि हमें इसे direct से एक नए page में कैसे ले जाना है सो हम यहाँ पर enter की का use करते हैं ओके अभी तो हमने enter की को use करके इसे एक नए page में shift कर दिये हैं चलो, यह तो हो गया, अब क्या होता है, यह देखेंगे, पर उससे पहले हम आपको यहाँ एक बात clear कर देना चाहते है, कि यह जो heading है, how to use page break in word, यह heading हमें हमेशा एक नई page के top में ही display होनी चाहिए, चाहिए हम कितनी भी text enter कर ले, इसके आगे वाले pages में, यहाँ पर यह condition है, ओके, चलो, अभी तो हमने enter key को use करके, इस heading को एक नई page में shift कर दिये है, तो अब हमें यहाँ पर इसके आगे वाले pages में कुछ text enter करना है, तो अब हम वो text enter करेंगे, तो यहाँ पर हम random text generate करेंगे, तो अभी देखें यहाँ पर क्या हुआ है, क्या यहाँ पर हमारी heading first page के top में है, नहीं, जैसे हमने यहाँ पर text enter किये है, वा heading page के bottom में चले गई है, पर यहाँ पर condition था कि यहाँ जो heading है, वो हमेशा एक नए page में start हो, और नए page के top में ही रहे, पर यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ, क्यूंकि हमने यहाँ पर enter key को use किये है, हमने enter key को press करते हुए, इस heading को इस page के top में पहुंचा दिये है, पर जब हम यहाँ text enter करते हैं, इसके आगे वाले pages में, तब वहाँ heading नीचे जाते रहेगी, तो अगर इस तरह से हमें किसी line को या फिर किसी text को एक नए page के top में पहुंचाना है, एक नए page में पहुंचाना है, तब हम use करते हैं page break, ना कि enter की, तो अब हम यहाँ पर page break insert करके देखेंगे, तो जिस भी text या फिर line या फिर heading को आपको एक नए page में shift करना है, तब आप अपना cursor उस line के सामने रखिए, उस line के starting में रखिए, अब हमें यहाँ इस heading को एक नए page में shift करना है, राइट, तो हम यहाँ इसके starting में अपना insertion point रखेंगे, इसे यहाँ रखने के बाद हम यहाँ insert टैब में आएंगे, और दिन हम यहाँ पर click करेंगे page break पर, तो अभी आप देख सकते हो, यहाँ हमारी heading एक नए page में shift हो चु है, अभी हम इसके आगे वाले pages में text enter करके देखेंगे, कि यहाँ line यहीं पर रहेगी, यह move होगी, let's see, so आप यहाँ पर देखे, अभी हमने यहाँ पर text enter किये है, पर यह heading है, वो एक नए page में ही है, और यह कहीं भी move नहीं हो रही है, so इस दरह से हम page break को use करते है, so अगर आपको कभी इस तरह का work करना पड़ा हो, तब आप enter की use ना करे, आप यहाँ page break का use कीजिए, thank you.